नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों, यूपी lekhpal bharti परीक्षा परिणाम और DV की सूचना मैं आपको देने वाला हूँ। देखो, परीक्षा जो परिणाम है, अब इसके बारे में एकदम सर्टेनिटी तो नहीं है कि भैया परीक्षा परिणाम आज ही आ जाएगा, कल आ जाएगा, या 20 मई को आ जाएगा या 25 मई को आ जाएगा, ठीक है। इसमें कोई सर्टेनिटी नहीं है। रीज़न क्या है, अध्यक्ष जी ने लगातार जो इंटरव्यू दिए उन्होंने दो मतलब दो पार्ट में अपलोड किए गए थे नेशनल our के द्वारा, तो उसमें स्पष्ट बोला था कि हमारी तरफ से छः महीने पहले कॉपियों की चेकिंग हो चुकी है, लेकिन बस इतना है कि आपका जो कोर्ट केस है उसके चक्कर में रिजल्ट वादित हो रहा है, डिले हो रहा है, इसका कोई मतलब ये हम जानते हैं, ठीक है। जैसे ही इन जो कोर्ट केस हैं इनको पूर्ण होंगे या ख़त्म होंगे, जैसा भी होगा, उसके बाद हम तुरंत ही इस परीक्षा का रिजल्ट जारी कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा DV स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। साथियों, मैं एक बात कहना चाहता हूँ आपसे कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखो और अपने कमेंट जब करा करो तो वीडियो जब पूरा देख लिया करो तभी कमेंट करा करो। और साथियों, पहली बार आए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब भी कर ले, ले, लेना, ठीक है साथियों। तो मैं इसमें बारे में बताऊंगा। और सबसे बड़ी बात, बहुत सारे साथी कह रहे हैं कि साथ, सर आप वो नहीं बनाते उनके बारे में, DV skip के बारे में। DV skip का मैं पूरा फंडा बताऊंगा कि DV skip कौन कर सकता है और कौन DV skip नहीं कर सकता। देखो, DV skip कोई ज़बरदस्ती वाली बात तो है नहीं कि मैं कह दूँ कि DV skip कर दो। और बार बार मैं कहता हूँ आपसे कि आपसे बेहतर कोई नहीं है। आप जो कहेंगे, मतलब छात्र जैसे आपके साथी वगैरह होंगे, आपके ग्रुप के लोग होंगे, आप जितना इन्फ्लुएंस डाल सकते हो उतना इन्फ्लुएंस कोई भी टीचर नहीं डाल सकता। ये सब बड़ी बकवास वाली बातें होती हैं। हाँ, मैं वीडियो बना के मोटिवेट कर सकता हूँ उनको, वो बात अलग है, लेकिन सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस आपका पड़ेगा। आपका साथी है, आपको मालूम है किस जॉब में सेलेक्टेड है, वो उसका इन्फ्लुएंस अलग ही रहता है। आप जब मानो न मत मानो, ठीक है। लेकिन हाँ, मैं मोटिवेट आपको करता रहूँगा। बार बार वीडियो इसलिए बनाता हूँ मैं कि आपको मोटिवेटेड रहें आप, ठीक है। जब तक रिजल्ट आए तब तक मोटिवेटेड आपको रहना है, अदरवाइज़ आप डिप्रेस्ड हो जाओगे। तो कौन कौन सी भर्तियाँ पूर्ण हो चुकी हैं इनके बारे में बात करेंगे, जिससे cut-off में जो lekhpal की फाइनल cut-off है उसमें अच्छा खासा प्रभाव आपका पड़ने वाला है। DV में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, बार बार मैं कहता हूँ DV का जो जाएगा वो जाएगा। DV में क्या प्रभाव पड़ेगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन जो मेरिट होगी, मेन cut-off जब निकल के आएगी, जब लास्ट फाइनल मेरिट आएगी, उसमें आपकी इन भर्तियों का प्रभाव पड़ने ही वाला है। अच्छा खासा आपको प्रभाव देखने को मिलेगा, ठीक है साथियों। अब वही वाली बात आती कि कौन कौन से छात्र इस DV को, जो DV होगा तुम्हारा lekhpal का, वो skip skip कर सकते हैं। देखो, इसमें बहुत सारी संभावनाएं हो सकती हैं। एक संभावना ये हो सकती है जिसका सिलेक्शन किसी अन्य पोस्ट पर lekhpal से बेहतर पोस्ट पर हुआ है, वो स्वतः ही नैतिकता के आधार पर, बार बार कहता हूँ मैं, मॉरलिटी के आधार पर वो व्यक्ति इस DV को skip कर देगा, ठीक है।
और जैसे अब कोई जिसको, जिसका सिलेक्शन इससे नीचे वाली पोस्ट पे हुआ है, जैसे मान लो कि कोई भी lekhpal से नीचे की पोस्ट हो, उस पर सिलेक्शन हो पा गया कोई व्यक्ति, तो वो तो निश्चित तौर पर आपके इसमें DV कराएगा कराएगा, उसको अच्छी जॉब की तलाश रहती है। लेकिन बहुत सारी पोस्ट ऐसी हैं जो lekhpal से तो काफ़ी ऊपर हैं, जिनमें फाइनल हो चुका है बहुत सारी पोस्टों में। वही मैं आपको सारी पोस्टों के बारे में इस वीडियो के अंदर विवरण देने वाला हूँ कि कौन-कौन सी पोस्ट के लोग इधर बिल्कुल भी नहीं आएंगे, वो चले गए उधर साइड पे, इनका कोई लेना देना नहीं है। इस बारे में बात करेंगे। और मैंने बता दिया इसका जो ये भर्तियां हुई हैं, बहुत सारी भर्तियां कंप्लीट हुई हैं, बहुत सारी भर्तियों के ज्वाइनिंग लेटर भी आ गए हैं। तो ये भर्तियां जो कंप्लीट हुई हैं उनका फ़ायदा फाइनल जो तुम्हारा lekhpal की फाइनल Cut-off में आपको देखने को मिलेगा। ये निश्चित तौर पे आप समझ लीजिए बात को। जो मैं Cut-off बार बार बताता हूँ, आज भी मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ दूंगा उसके बारे में, लेकिन मैं बता रहा हूँ आपको फाइनल में इन भर्तियों का ज़रूर से ज़रूर फ़ायदा होगा, ठीक है। दूसरा, और देखो साथियों, एक बात बड़ी विचित्र वाली बात है कि छात्रों में lekhpal bharti का एकदम भौकाल है कि भाई lekhpal की भर्ती कर, मतलब वो करनी है मेरे को। ऐसा हो गया कि आईएएस नहीं बनना, lekhpal बनना है, ठीक है। और पता नहीं क्या लोगों के मन में धारणा है कि lekhpal बहुत अच्छी पोस्ट होती है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ ख़राब होती है, मैंने ये नहीं कहा, लेकिन एक चीज़ की एक धारणा बना लेना, एक विचार बना लेना कि बस यही चाहिए, तो ये भी चीज़ बेकार है। अब मान के बैठे हो और कुछ और हो जाए, मतलब कुछ मतलब आपका ना हुआ तो फिर क्या होगा। तो इस चक्कर में आप मत पड़ें। मैं बार-बार कहता हूँ आप तैयारी को कंटिन्यू रखें, बहुत सारी पोस्टें आपके सामने आने वाली हैं। देखो आप साथियों बात करते हैं कौन-कौन सी पोस्ट, कौन-कौन सी भर्तियाँ एकदम कंप्लीट हो चुकी हैं। मैं बार-बार कह रहा हूँ कि इस वीडियो में थोड़ा सा लंबा होगा, आप शुरू से लेकर अंत तक देखिए। तो कौन-कौन सी पोस्ट, कौन-कौन सी भर्तियां जो आपके लिए बेनिफिशियल हो सकती हैं lekhpal bharti की फाइनल Cut-off के लिए, वो उन भर्तियों के बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा आपको मैं कि कितना बेनिफिट आपको होने वाला है। देखो साथियों, जितनी भी भर्तियां हुई हैं उनके बारे में ही ब्रीफ दूंगा मैं आपको, इनसे आपको फ़ायदा हो सकता है। और यूपी की भर्ती को विशेष ध्यान रखना आप, यूपी की भर्ती से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहली भर्ती इसमें है यूपीएसआई, जिसके बहुत सारे साथी, बहुत सारे लोग इसमें कॉमन थे। और मैंने आपको एक बार संख्या भी बताई थी, लगभग 2000 से लेकर 3000 साथी हो सकते हैं जो इसमें कॉमन हैं। सबसे ज़्यादा बल्क में तो इसी भर्ती में थे जिसमें बेनिफिट आपको बिल्कुल सीधा-सीधा होने वाला है। यूपी पीसीएस की भर्ती से आपको बेनिफिट होगा क्योंकि यहाँ पर जो यूपी की भर्तियाँ हैं उनमें कॉमन होता ही होता है। यूपी आरओ एआरओ की भर्ती बहुत बेनिफिट करेगी आपको। अभी अभी थोड़े दिन पहले लोअर पीसीएस, जैसे हम लोअर पीसीएस कहते हैं, लेकिन अध्यक्ष जी बोल रहे थे इसे लोअर पीसीएस लोग कहने लगे हैं, लेकिन ये लोअर पीसीएस होता ही नहीं है, ठीक है। तो लोअर पीसीएस की भर्ती भी पूर्ण हो, पूर्ण हो चुकी है, इसका बेनिफिट आपको ज़रूर देखने को मिलेगा यूपी lekhpal के फाइनल रेट में।
देखो अब बात कर लेते हैं जैसे एनटीपीसी है। देखो एनटीपीसी में इतने ज़्यादा लोग तो कॉमन नहीं होंगे, मैं कह रहा हूँ बहुत ज़्यादा कॉमन होंगे, लेकिन हाँ कॉमन ज़रूर होंगे, क्योंकि एनटीपीसी भी एक बड़ी भर्ती हुई है पैंतीस हज़ार की, ठीक है। इसमें कहता हूँ कि ज़्यादा नहीं तो सात सौ आठ सौ लोग तो इसमें कॉमन होंगे ही होंगे इस वाली भर्ती में। सब के बारे में जो बता रहा हूँ मैं आपको एक बार सुनते चले जाना। जैसे अभी अभी कुछ दिन पहले S S C ten plus two जिसे सी एच एस एल बोलते हैं, ठीक है, उसका भी रिजल्ट फाइनल आ चुका है। अभी पाँच छः दिन हुए होंगे मुश्किल से, मैंने एक वीडियो भी बनाया था, आपको शायद ध्यान हो। तो टेन प्लस टू की भर्ती में भी कुछ, मैं ज़्यादा नहीं मानता हूँ, हर बार कहता हूँ कि यूपी की जितनी भी भर्तियाँ हैं उनमें बहुत ज़्यादा होंगे, लेकिन हर भर्ती में यूपी का बंदा ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। और lekhpal या कोई भी भर्ती हो सब में कॉमन छात्र रहते ही रहते हैं, ठीक है। तो टेन प्लस टू जो है उसमें भी आपको चार सौ से पाँच सौ, मैं पाँच सौ व्यक्ति मान रहा हूँ, इतने व्यक्ति आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। S S C C G L दो हज़ार इक्कीस फाइनल रिजल्ट आपका आ चुका है, आपको मालूम ही फाइनल रिजल्ट हो चुका है उसका। अब S S C C G L दो हज़ार बाईस का रिजल्ट आना बाकी है, जिसमें लगभग छत्तीस हज़ार प्लस पद हैं, पहले सैंतीस थे, थोड़े से घट गए हैं उसमें वैकेंसी, लेकिन इसका भी फाइनल हो गया। तो ये भी कुछ ना कुछ है, मैं तो पाँच पाँच सौ ही मान रहा हूँ, उसमें ज़्यादा मानने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, ग्रुप डी की परीक्षा में ज़्यादा लोग कॉमन हैं, लेकिन एक बात है कि ग्रुप डी छोड़ भी सकता है व्यक्ति जो lekhpal में आ सकता है। पहली बात, मैंने ग्रुप डी और lekhpal के जो कंपैरिजन का वीडियो मैंने आपको बनाया था, मालूम होना चाहिए, इसके पैनल होने लगे हैं, फाइनल आने लगा है, ज्वाइनिंग भी आने लगी है ग्रुप डी की, बहुत सारे लोगों के आ गए हैं, बहुत सारे लोगों के बचे हुए हैं। लेकिन इसमें एक दिक्कत है, जो ग्रुप डी ज्वाइन करेगा वो दो साल तक छोड़ नहीं सकता, बॉन्ड होता है इसमें, इसलिए वो उधर सिलेक्शन हो गया व्यक्ति का तो lekhpal में मुश्किल ही आएगा, इसमें बेनिफिट आपको होगा। दूसरा, सप्लाई इंस्पेक्टर की आपको मान में U D L D A की लगभग 76 वैकेंसी थी, उसमें भी आपको ये मान लो निश्चित तौर पे जितने लोग थे उसमें ये इधर कॉमन जरूर होंगे। तो इतनी भर्तियों में कुछ नहीं मान के चलो आप, सारी भर्तियों की बात करता हूँ एक तरफ से, जितनी भी भर्ती मैंने बताई है आपकी, बड़ी बड़ी भर्तियाँ तो यूपीएसआई हो गया और तुम्हारी जैसे एनटीपीसी हो गई या सीजीएल सीएचएसएल हो गया, ग्रुप डी हो गया, सारी भर्तियों में अगर मिला के देखा जाए तो कितने भी कम छात्र होंगे तो पाँच हज़ार से कम छात्र कॉमन नहीं है। जितनी भी भर्तियों की हमने बात की है, सारी भर्तियों में मिला के मैं मानता हूं कि इसमें लगभग पाँच हज़ार छात्र जो यूपीएसआई या मतलब सारी भर्तियां जितनी भी टोटल मैंने बताई, सारी भर्तियों में lekhpal bharti के कॉमन होंगे ही होंगे। और एक चीज़ मैंने बताई थी आपको, आ, कल भी मैंने आपसे कहा था कि अगर ये लगभग मान लो कि आठ हज़ार के सापेक्ष बारह हज़ार अभ्यर्थियों को बुलाता है, ठीक है, तो ये भर्ती खाली चली जाएगी, ठीक है। और बहुत सारे लोग कह रहे थे कि आपको क्या मालूम है कि डेढ़ गुना ही बुलाता है, ऐसा नहीं होता है, आपने ढाई ढाई गुना तक बुलाया है, ठीक है। और यही चीज़ होती है कि इसमें ढाई गुना भी बुला सकता है, दो गुना भी बुला सकता है, उसकी मर्जी है। लेकिन जो सचिव ने बोला था उसके हिसाब से मैं बात बता रहा हूँ। कुछ लोग कह रहे थे सचिव को क्या मालूम है, लेकिन नहीं मालूम होगा, शायद आपको ज़्यादा मालूम होगा, सचिव को मालूम नहीं है। सचिव जी ने कहा था कि बीस से बाईस हज़ार लोगों का हम DV कराने वाले हैं। रीज़न क्या है, रीज़न बार बार बताता हूँ मैं, अगर इसमें कम लोगों का DV कराया तो आपकी वैकेंसी खाली चली जाएगी और आपका नुकसान है उसमें, ठीक है। लोग कहते हैं कि तुमको क्या वो होता है, खाली चली जाए तो खाली चली जाए, ऐसा नहीं होता है। वो भी सोच के रखते हैं, बहुत सारे दिनों में भर्ती पूरी होती है, आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़े अच्छी बात नहीं है, क्योंकि बहुत सालों में भर्तियां पूरी होती हैं, इसके चक्कर में वो भी नहीं चाहते किसी बच्चे का नुकसान हो, इतना निर्दयी तो नहीं हो सकते, ठीक है। तो बारह हज़ार बुलाएंगे तो निश्चित तौर पे खाली जाएगी, पाँच हज़ार सीधे सीधे निकलने हैं आपके, किसी भी कीमत पर पाँच हज़ार का DV skip हो जाएगा, ठीक है। और कुछ लोग तो नैतिकता के आधार पर, कुछ आपके इन्फ्लुएंस के आधार पर नैतिक तुम्हारा DV skip करेंगे ही करेंगे। और मैंने सारी भर्तियों के बारे में डिटेल बताई। अगर बारह हज़ार मान लो कि बारह हज़ार छात्र थे, पाँच हज़ार ने DV skip कर दिया, बचे सात ही हज़ार, तो cut-off तो उसके आगे बढ़ने की नहीं है। तो इसीलिए मैंने कहा है कि इस जो भर्तियों से फाइनल की cut-off में प्रभाव बहुत अधिक देखने को मिलेगा, DV में नहीं। DV की cut-off जो होगी सो होगी, लेकिन फाइनल की cut-off में आपका बहुत बड़ा गिरावट देखने को मिलेगी। जैसे मैं बार बार बताता हूँ, मेरे हिसाब से जो जनरल की cut-off में बात बताता हूँ वो 78 मैक्सिमम बताता हूँ। अगर मैंने कल भी बताया था, दो तीन दिन पहले भी, कि मान लो कि तिहत्तर से लेकर चौहत्तर तक DV की cut-off चली गई जनरल की, और ये DV skip अच्छे खासे लेवल पे हो गया, तो इस नंबर में आपको ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। मान मान लो को दो बढ़ गया या तीन बढ़ गया, इतना ही देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। दो तीन नंबर मैक्सिमम बता रहा हूँ मैं आपको, इतना ही देखने को मिल सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। तो आपको ये समझना है, पाँच हज़ार लोग बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत बड़ी मात्रा है, बहुत बड़ी बंच है जो आपकी तरफ से जा रहे हैं निकल के, आपको इधर साइड को देखने को नहीं मिलेंगे। और ये आपको सीधी बात है, कोशिश तो ज़रूर करनी है ना कि भाई जो DV का skip करने का आप भी कोशिश करो, हम भी मोटिवेट करके कोशिश कर ही रहे हैं। और मैं बार-बार कोशिश करता हूँ कि DV skip ज़्यादा से ज़्यादा हो, जिसकी नौकरी लग गई वो दूसरे को भी मौका दे, ठीक है। तो मैंने सारी बता दी आपको बात, और मैं बार-बार कह रहा हूँ कि दो से ढाई गुना अगर अभ्यर्थी नहीं बुलाए, बुलाएगा कितने ये तो नहीं कह सकता मैं, मैं कोई आयोग नहीं हूँ ना कोई अध्यक्ष हूँ। दो से ढाई गुना अभ्यर्थी नहीं बुलाए तो ये भर्ती खाली जाएगी, आप ये देख लेना निश्चित तौर पर। दो से ढाई गुना बुलाए अभ्यर्थी तभी भर्ती पूरी फिल हो सकती है, अन्यथा की स्थिति में भर्ती खाली चली जाएगी। और मैंने बता दिया मैक्सिमम बार बार मैं कहता हूँ एट, सेवेंटी एट हो सकती है। और DV का cut-off seventy three seventy four general का, इसमें अगर DV skip हो गया तो दो या तीन मार्क्स मैक्सिमम बढ़ सकता है, दो से तीन मार्क्स, उससे ज़्यादा मार्क्स नहीं बढ़ेगा, ठीक है साथियों। तो मैंने सारे सिनेरियो बता दिया, इतने लोग DV skip कर सकते हैं, पाँच हज़ार लोग हैं आपके जो DV skip करने वाले हैं, लेकिन आपका इन्फ्लुएंस बहुत ज़रूरी है, आपकी सहयोग बहुत ज़रूरी है, आप ही करवा सकते हैं और कोई दूसरा नहीं करवा सकता। और कोई ये कहे, मैं बार बार कहता हूँ, कोई मास्टर ये कहे कि मैं पाँच सौ हज़ार लोगों का DV skip करा दूंगा, वो बेवकूफ़ बना रहा है आपको, कुछ नहीं कर सकता वो, उसके बस की बात कुछ नहीं है, ठीक है। तो आप समझ लीजिए, मैंने सारा आपको सिनेरियो बता दिया। इतनी लोग, इतनी भर्तियां पूरे होने के कारण ये लोग ये DV skip कर सकते हैं, लेकिन आपकी सहयोग और मेहनत बहुत ज़रूरी है। और दो से ढाई गुना अभ्यर्थी बुलाएगा तो ये भर्ती खाली नहीं जाएगी, अदरवाइज ये भर्ती खाली रह जाएगी, ठीक है साथियों। और तुम्हारा DV के बाद finalcutoff में इसका बहुत बड़ा योगदान होने वाला है, ठीक है साथियों, धन्यवाद।